नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। आज से हम लोग kariya shaarir की शुरुआत करने वाले हैं। इससे पहले हम लोगों ने रचना शारीर के संपूर्ण सिलेबस जो कि Ayurveda से संबंधित है उसको हम लोगों ने ख़त्म कर दिया है और लगभग मात्र सिर्फ दो महीने के अंतराल में हम लोगों ने रचना शारीर के जो संपूर्ण Ncism का जो Ayurveda का टॉपिक थे उसको वन बाई वन एक एक चैप्टर के अकॉर्डिंग हम लोगों ने इसको कंप्लीट किया है। आज हम लोग kariya shaarir की बात करेंगे। तो हम लोग जब देखते हैं कि किसी भी चीज़ की जब क्रिया के बारे में बात करते हैं तो उससे पहले उसको क्रिया को जानने से पहले कहीं ना कहीं उसकी रचना के बारे में ज़रूरी होता है कि जान ले। तो इसलिए सबसे पहले हम लोगों ने रचना शारीर की बात किया। रचना शारीर के बाद हम लोग जो भी शरीर का निर्माण होता है, शरीर का निर्माण जिन जिन तत्वों से या कंपोनेंट से या अवयवों से होता है उसके बारे में बात कर चुके हैं रचना शारीर के अंतर्गत। अब उसी से संबंधित जो भी अंग प्रत्यंग की उत्पत्ति हो रही है अर्थात उसके जो कर्म है अर्थात क्रिया है उसको kariya shaarir के अंतर्गत देखेंगे। हम लोग जानते हैं और साथ ही साथ हम आप लोग के जो भी इस चैनल के प्रति जो भी स्नेह है उसके लिए हम लोग आपको धन्यवाद ज्ञापन देना चाहते हैं कि आपको आपका जितना सपोर्ट हमें मिला, जित इस कहीं इससे हम लोगों ने उम्मीद नहीं किया था कि आप लोग हमें इतना सपोर्ट देंगे। आपके इसी स्नेह को देखते हुए हम लोगों ने रचना शारीर के बाद अब kariya shaarir में प्रवेश कर रहे हैं। तो जानते हैं कि कि जिस तरह से यहाँ पर बताया गया है, सबसे पहले जब kariya shaarir की बात करेंगे तो वहाँ पर सबसे पहला पॉइंट होता है, जब कभी भी Ayurveda का कोई भी वाइबा होता है या कहीं पर भी हो तो कहते हैं ना Ayurveda क्या है। सिंपली हम कहते हैं ना कि आप किसकी पढ़ाई कर रहे हो, किसका वाइबा देने जा रहे हो, इससे किसका एग्जाम देने जा रहे हो, तो कहते हैं Ayurveda का। Ayurveda में पर्टिकुलर ये सब्जेक्ट, तो पहले नाम आएगा Ayurveda. तो Ayurveda क्या है, आइए शुरुआत करते हैं kariya shaarir के अंतर्गत। तो देखते हैं Ayurveda ki paribhasha. तो जैसा कि जानते हैं Ayurveda दो शब्दों से मिलकर बना है, आयु प्लस वेद, अर्थात आयु प्लस वेद, अर्थात जिस शास्त्र में कहीं ना कहीं आयु के बारे में वर्णन हो, आयु के बारे में उसका संपूर्ण वर्णन मिलता हो, उसको Ayurveda कहते हैं। तो अगर देखा जाए Ayurveda के बारे में तो हम लोग देखते हैं वेद कितने प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं। वेद चार प्रकार के होते हैं, तो उसको हम लोग देखते हैं ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इन चारों वेदों में किसमें Ayurveda का मुख्यतः वर्णन है, जो अथर्ववेद के अंतर्गत Ayurveda का वर्णन आता है। इसलिए Ayurveda को जो है अथर्ववेद की उपवेद माना गया है। तो Ayurveda को अथर्ववेद का उपवेद माना गया है, अर्थात अथर्ववेद में वर्णित होने के कारण Ayurveda को अथर्ववेद का उपवेद माना गया है। आइए देखते हैं Ayurveda के बारे में। तो आचार्य चरक ने चरक सूत्र स्थान के पहले अध्याय में, जिस चैप्टर का नाम है दीर्घन जीविती अध्याय, जैसा नाम है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ वर्णन भी है। तो पहले चैप्टर का क्या नाम है, दीर्घन जीविती अध्याय। दीर्घ का मतलब होता है लंबा, मतलब कि एक लंबा अंतराल। दीर्घम जीविती अर्थात जीवित जीवित रहना मीन्स एक लंबी आयु जीवित रहना, कहीं ना कहीं उससे संबंधित जो भी क्रियाकलाप है, जो भी एक्टिविटी है, आचार्य चक्र चरक ने सब कुछ बताया है कि ये चीज़ फॉलो करने से, इसका सेवन करने से व्यक्ति अपना निरोगी काया अर्थात स्वस्थ रहते हुए दीर्घ दीर्घ आयु जी सकता है, अपना सुखमय जीवन व्यतीत कर सकता है। आयु एक तरह से एक तरह से स्वास्थ्य का विज्ञान है, एक तरह से कहते हैं स्वास्थ्य को ठीक रखने का एक विज्ञान है Ayurveda. तो देखते हैं आचार्य चरक ने किस तरह से Ayurveda को डिफाइन किया है। यहाँ पर देखेंगे हिता हितम, हिता हित अहितम, सुखम दुखम, हित अहितम। तो इसको सही ढंग से पढ़ेंगे हम लोग। हित अहितम, हित और अहित, हितम अहितम, सुखम दुखम, आयुस्तस्य हिता अहितम। पहली लाइन हो गई। दूसरी लाइन देखेंगे, मानम च तच्च यत्रोक्त उक्तम Ayurveda सह उच्यते। तो इसको हम लोग डिफाइन कैसे करते हैं, आचार्य चरक ने इसको कैसे परिभाषित किया है या इसके लक्षण की जो बात कही है, इसको देखते हैं कि बोलेंगे कि जिस ग्रंथ में, तो हम लोग कह रहे हैं ना कि Ayurveda किसे कहते हैं, Ayurveda एक ग्रंथ है जिसमें कहीं ना कहीं आयु से संबंधित बात की गई है, अर्थात व्यक्ति के स्वस्थ जीवन शैली से संबंधित बात की गई है। तो जिस ग्रंथ में, इसको अगर हम लोग बात करें, जिस ग्रंथ में, जिस शास्त्र में चार प्रकार की आयु, वो चार प्रकार की आयु कौन-कौन सी है, हित आयु, अहित आयु, सुख आयु, दुख आयु। तो इन चार प्रकार के आयु का वर्णन हो, अर्थात जिस ग्रंथ में चार प्रकार की आयु कौन-कौन सी है, हित आयु, अहित आयु, सुख आयु, दुख आयु, इन चार प्रकार की आयु के लिए, मीन्स इन चारों प्रकार की आयु के लिए, यहाँ पर क्लियर कट कहा है कि हितायु, अहितायु, सुखायु, दुखायु के लिए, यहाँ पर दिया है के लिए हित अर्थात पथ्य, अर्थात उसके लिए क्या लाभकर होगा, हित अर्थात पथ्य, अहित अर्थात अपथ्य, मीन्स किसका सेवन करने से पर्टिकुलर आयु में लाभ होगा, पर्टिकुलर आयु में हानि होगी या अपथ्य होगा। तो कह रहा है कि जिस ग्रंथ में चार प्रकार की आयु अर्थात हित आयु, अहित आयु, सुखायु, दुखायु के लिए हित अर्थात पथ्य, जहां देख रहे हैं हित अर्थात पथ्य, यहाँ पर अहित का मतलब क्या है, अहित अर्थात पथ्य, इस आयु और साथ ही साथ क्या है, मतलब कि हित, हित मतलब पथ्य, अहित अर्थात अपथ्य, इस चारों प्रकार की आयु के लिए हित और अहित के साथ साथ इस आयु का मान, मीन्स इसका आयु पर्टिकुलर हर एक आयु का अपना मान कितना है, इसका प्रमाण कितना है। मान का मतलब प्रमाण अप्रमाण, प्रमाण और प्रमाण, अर्थात इस चारों प्रकार की आयु के हित अहित मान, हित अहित और मान। देखेंगे हित अहित और मान चारों प्रकार की आयु के लिए क्या तीन चीजें हैं। तो पहला चीजें है हित, दूसरा पॉइंट है अहित, तीसरा चीज है मान। मान के साथ साथ चौथा क्या है, आयु का स्वरूप बताया गया है।
उसे Ayurveda कहते हैं। तो Ayurveda किसे कहते हैं, सिंपली अगर डिफाइन करेंगे, जिस ग्रंथ में चार प्रकार की आयु अर्थात हितायु, अहितायु, सुखायु, दुखायु, इन चार प्रकार की आयु के लिए हित अर्थात पथ्य, अहित अर्थात अपथ्य, और इन आयु का मान और इन चारों प्रकार की आयु का मान और इनके स्वरूप का वर्णन बताया गया है, उसे हम लोग Ayurveda की संज्ञा देते हैं, Ayurveda की उपमा देते हैं। तो इस तरह से जब आप लोग Ayurveda को डिफाइन करोगे तो क्लियर कट ये चीज़ें क्लियर हो जाएगी और आपसे कोई प्रश्न नहीं पूछेगा। तो आप देखते हैं कि यहाँ पर कहीं ना कहीं आयु के बारे में वर्णन है। तो आइए देखते हैं कि अब नेक्स्ट प्रश्न आपसे क्या पूछा जाएगा। जब आप Ayurveda को डिफाइन करेंगे तो उसमें विभिन्न विभिन्न प्रकार की आयु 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 आ रहा है, मीन्स चार प्रकार की आयु आ रही है, मीन्स आयु अब किस कहते किसे हैं। तो आइए देखते हैं कि आयु को कैसे हम लोग डिफाइन करेंगे, आयु के लक्षण या ayu ki paribhasha. तो आपसे पूछा जाता है कि Ayurveda ki paribhasha, फिर आप बोलते हैं कि हिताहितम सुखम दुखम आयुतस्य हिताहितम मानम च यत यत्रोक्तम Ayurveda स उच्यते। तो फिर अगला प्रश्न होता है कि आ, अच्छा आप बताइए कि आयु किसे कहते हैं। तो यहाँ देखेंगे आयु के लक्षण या परिभाषा। तो देखेंगे आयु कहते किसे हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा, शरीर इंद्रिय सत्व आत्म संयोगे, इसको आयु कहते हैं। अर्थात शरीर इंद्रिय सत्व आत्म के संयोग को आयु कहते हैं। और आयु देखेंगे इसके बाद धारी जीवितम नित्यगश्च अनुबंधश्च पर्यायर आयु उच्यते। यहाँ पर कह रहा है कि जो आयु कहते किसे हैं, तो शरीर इंद्रिय सत्व आत्मा के संयोग को आयु कहते हैं। तो शरीर अर्थात शुक्र शोणित के संयोग के पश्चात जो बनता है उसमें उसको बोलते हैं इंद्रिय, अर्थात इंद्रियां अर्थात जो ज्ञानेंद्रियां बताई गई है, पांच ज्ञानेंद्रियां पांच कर्म इंद्रियों के बारे में बात कर रहा है। और सत्व, सत्व अर्थात मन, सत्व का मीनिंग क्या है, मन, और आत्मा, इनके चारों के संयोग को हम लोग क्या कहते हैं, आयु बोलते हैं। तो आयु क्या है, शरीर इंद्रिय अर्थात पांच ज्ञानेंद्रियां पांच कर्मेंद्रियां, सत्व अर्थात मन, और आत्मा अर्थात जीवात्मा की बात कर रहा है, भूतात्मा की बात कर रहा है। इनके संयोग, संयोग ऐसा होना चाहिए सम्यक योग। संयोग का मतलब होता है सम प्लस योग, आ, देखेंगे समयोग, इसको बोल देंगे सम प्लस योग, तो इसको बोलेंगे सम्यक योग। सम्यक योग, तो योग कैसा होना चाहिए, सम्यक योग होना चाहिए। इसका मतलब जो इसका शरीर को डिफाइन किया गया है, शरीर स्वस्थ होना चाहिए, इंद्रियां स्वस्थ की कंडीशन होना चाहिए, मन जो है स्वस्थ होना चाहिए और आत्मा भी शुद्ध होनी चाहिए। तो इनके सम्यक योग अर्थात संयोग को आयु कहते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर आयु के पर्याय बताए गए हैं। तो आयु के पर्याय क्या होते हैं, धारी अर्थात शरीर को धारण करता है, आयु ही तो धारण करता है शरीर को। कहते हैं ना कि वो व्यक्ति इतना वर्ष जीवित रहा, तो शरीर को लेके कौन चल रहा है? आयु है। धारण करने की वजह से इसको धारी कहते हैं। जीवित तो कहीं ना कहीं आयु कहते हैं ना, व्यक्ति मर गया, मरने का मतलब उसकी आयु समाप्त हो गई। मीन्स जब तक शरीर में आयु है तब तक व्यक्ति जीवित रहता है, तो इसलिए कहते हैं जीवितम मतलब जीव, उसको जीवन के जीव जीवित रखने के कारण उसको जीवित बोलते हैं। नित्यग तो कहते हैं ना कि नित्य होती है आयु, नित्य होती है, ये शरीर से जब तक जुड़ी रहेगी तब तक व्यक्ति जीवित रहेगा। और अनुबंधश्च, अनुबंधश्च मीन्स शरीर से लगी होनी हुई रहती है। जैसे ही इसमें जीवात्मा ये सब इसमें से कोई एक निकल जाएगा आयु समाप्त हो जाएगी। जैसे कोई व्यक्ति मरता है तो कहते हैं ना कि उसकी आयु समाप्त हो गई, अर्थात जब तक इन इनका अटैचमेंट रहता है इन इन चारों कंपोनेंट का, तब तक आयु बनी रहती। इसके चार पर्याय हैं, धारी, जीवितम, नित्यग और अनुबंधस, ये पर्याय हैं आयु के। अब बात करते हैं कि यहाँ पर चरक सूत्र एक देखेंगे, चरक सूत्र एक पहले चैप्टर का 41 नंबर का श्लोक था Ayurveda ki paribhasha, क्योंकि उसमें आयु से संबंधित बात हो रही है। और तुरंत इसके बाद चरक सूत्र एक का ही श्लोक नंबर 42, इसका मतलब 41 के बाद तुरंत 42 आयु को डिफाइन किया है, क्योंकि यहाँ पर आयु आयु आ रहा है तो आयु को डिफाइन करना, आयु के लक्षण देना, आयु की परिभाषा देना जरूरी था। लेकिन यहाँ पर देखेंगे जब हम लोग बात करते हैं चरक सूत्र 30 में, मीन सूत्र स्थान की, जब चरक सूत्र स्थान का अंतिम चैप्टर की बात करेंगे तो वहां पर भी Ayurveda से संबंधित बात हुई है। तो वहां पर बोला गया है जो नित्यग यहाँ है, नित्यग, नित्यग है, इसकी जगह पे वहां पर चेतना अनुवृत्ति बोला है। तो नित्यक की जगह पे चेतना अनुवृत्ति बताया है। कहाँ पर बताया है? चरक ने सूत्र स्थान के 30वें अध्याय में नित्यग के स्थान पर जो आयु का पर्याय नित्यग है उसके स्थान पर चेतना अनुवृत्ति बताया है। तो इस तरह से हम लोग लोगों ने देखा आयु पर Ayurveda की डिफिनीशंस अर्थात परिभाषा और आयु के लक्षण और परिभाषा देखा। धन्यवाद।